हेलो एवरीवन, और आज ये वीडियो आपको बताएगा कि जिन जिन को भी B.Sc प्रोग्राम लेना है CUET 2024 में, उनके लिए Top Universities के ऑप्शंस क्या हो सकते हैं। अगर आपने मेरे प्रीवियस वीडियोस देखे थे तो मैंने उसमें ऑलरेडी बताया था कि B.Sc का क्या क्राइटेरिया है, क्या सिलेक्शन क्राइटेरिया है, कौन सब्जेक्ट्स आपको चूज करने हैं, क्या कॉम्बिनेशन बनाना है फॉर वेरियस BS, uh, B.Sc courses. और आज मैं बात करूंगी Top Universities की जो ये कोर्स आपको दे रहे हैं। तो आइए देखते हैं कि कौन कौन सी Top Universities है और कितने सारे B.Sc प्रोग्राम्स हैं जो ऑप्शंस आपके पास यूनिवर्सिटी के अवेलेबल होंगे, कोर्सेज के अवेलेबल होंगे। और मैं आपको एक चीज़ यहाँ पे क्लियरली बता दूं कि B.Sc प्रोग्राम से वही स्टूडेंट्स फिल कर सकते हैं जिनके पास क्लास, अ, ट्वेल्थ में पीसीएम या पीसीबी रहा हो, या इन कुन, कुछ केसेस में या फिर, अ, कॉमर्स के वो स्टूडेंट्स जिनके पास मैथ्स एज अ सब्जेक्ट रहा है। तो एक दो प्रोग्राम ऐसे भी हैं उन स्टूडेंट्स के लिए जिनके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी नहीं थी पर मैथ्स थी क्लास ट्वेल्थ में, तो वो स्टूडेंट्स भी इन यूनिवर्सिटीज़ में अप्लाई कर पाएंगे। सो, अगर आप लास्ट तक हमारे साथ इस वीडियो में बने रहेंगे तो CUET 2024 में B.Sc प्रोग्राम के बारे में जितनी भी जानकारी है आप इसको इस वीडियो में, अ, देखेंगे और इस वीडियो में सुनेंगे। तो आइए देखते हैं B.Sc प्रोग्राम के बारे में डिटेल से यहाँ बात करते हैं। तो पहला प्रोग्राम इसके बारे में बात करूंगी जो कि बहुत पॉपुलर, अ, साइंस स्ट्रीम का प्रोग्राम है, B.Sc in physics. B.Sc in physics number 1 university आपके पास है यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली। क्राइटेरिया बहुत ही सिंपल है, मैं पिछले वीडियोस में आपको बता चुकी हूँ कि B.Sc का जो स्कोर होता है वो मैक्सिमम आउट ऑफ 600 होता है। इसमें जनरल टेस्ट और, अ, सेक्शन 1 यानी लैंग्वेज और जनरल टेस्ट के मार्क्स नहीं जुड़ते हैं when it comes to the merit list, पर सेक्शन 1 यानी लैंग्वेज देना कंपलसरी है। और ज़्यादा विस्तार में जानने के लिए आप मेरा प्रीवियस वीडियो देख सकते हैं। सो सेक्शन 1 एनी वन आपको चाहिए इसमें, अ, दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए, और सेक्शन 2 में कंपलसरी है फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स सीखना, which will be of 200 marks each. So 200 marks each का एक डोमेन सब्जेक्ट होगा और on the basis of domain subject only आपको B.Sc in physics, B.Sc in chemistry, uh, program मिल पाएगा दिल्ली यूनिवर्सिटी का। B.Sc in chemistry, B.Sc in physics, uh, and B.Sc in biology, इन तीनों का सेम क्राइटेरिया है, एक्सेप्ट बायोलॉजी में आपको मैथ्स की जगह PCB, physics, chemistry, biology opt करना होगा, यानी केवल डोमेन सब्जेक्ट के ही मार्क्स आपके ऐड होंगे। बट लैंग्वेज देना कंपलसरी रहेगा, इसलिए लैंग्वेज पेपर को हम मिस नहीं करेंगे क्योंकि उसके जो मार्क्स होंगे वो क्वालिफाइंग इन नेचर होंगे। That means कि वो मार्क्स भले ही मेरिट में नहीं ऐड होंगे मेरिट लिस्ट बनते समय, लेकिन अगर आपने लैंग्वेज नहीं दिया होगा तो दिल्ली यूनिवर्सिटी आपकी एप्लीकेशन को एक्सेप्ट नहीं करेगा फॉर एनी B.Sc प्रोग्राम। सो ये बात आप यहाँ पे ज़रूर नोट रखिएगा। सेकेंड जो अच्छा कॉलेज आपके पास ऑप्शन है, वो है जामिया मिलिया इस्लामिया। जामिया मिलिया का इस्लामिया का क्राइटेरिया बिल्कुल सिंपल है B.Sc फिजिक्स के लिए, वो सिर्फ आपसे सेक्शन 2 मांग रहा है, And Jamia is asking you to only and only write physics paper. तो अगर आप फिजिक्स पेपर की हिंदी या इंग्लिश किसी में भी अटेम्प्ट करते हैं और अच्छा स्कोर करते हैं और उनकी मेरिट लिस्ट में कट ऑफ के अकॉर्डिंग आते हैं, तो आप जामिया मिलिया में बहुत अच्छा program B S C in physics apply कर सकते हैं। अदर देन दैट, अगर मैं B S C बायोलॉजी की बात करूं तो यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के अलावा आपके पास बी एच यू का भी ऑप्शन रहेगा। बी एच यू में भी आपको सिंपल क्राइटेरिया है, केवल फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी, यानी आपको केवल डोमेन सब्जेक्ट लिखना है, जनरल टेस्ट नहीं लिखना है। So general test is not applicable anywhere in B S C program. ज़्यादातर यूनिवर्सिटीज़ केवल डोमेन सब्जेक्ट को ही एम्फेसाइज कर रही हैं। तो अगर आप अभी क्लास ट्वेल्थ में हैं, बोर्ड की तैयारी कर रहे हैं, तो ज़रूर अपने सब्जेक्ट, डोमेन सब्जेक्ट पे बहुत फोकस करके पढ़िए। फिजिक्स हुआ, केमिस्ट्री हुआ, मैथ्स हुआ, बायोलॉजी है, बायोटेक्नोलॉजी है, जो भी आपके पास कंप्यूटर साइंस है इस समय क्लास ट्वेल्थ में, please revise your syllabus thoroughly. Next coming in line is B S C mathematics. यहाँ पे एक बहुत अच्छा वेरिएशन आपको मिलेगा। B S C मैथमेटिक्स अगेन अच्छी यूनिवर्सिटी में दिल्ली यूनिवर्सिटी आती है, बी एच यू है and university of Allahabad. B H U का क्राइटेरिया रिमेन्स द सेम. अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हैं B S C इन मैथमेटिक्स के लिए या B S C इन फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए, तो आपको केवल तीनों डोमेन सब्जेक्ट लिखने हैं। बात करने वाली हूँ जो थोड़ा सा डिफरेंस है वो है यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद की। यूनिवर्सिटी ऑफ इलाहाबाद यहाँ पे आपसे सेक्शन वन कंपलसरी मांग रहा है और आपको ये ऑप्शन दे रहा है कि आप हिंदी या इंग्लिश किसी एक में, किसी एक लैंग्वेज में ये सेक्शन अटेम्प्ट कर सकते हैं। सेक्शन uh, टू में उन्होंने सब्जेक्ट्स यहाँ इनलिस्ट करे हैं, तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स या कंप्यूटर साइंस, इन चार सब्जेक्ट में से कोई भी दो सब्जेक्ट आपको डोमेन में चूज करने हैं। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। University of Allahabad is only accepting two domain subject, one language test, and they have also made general test compulsory. तो अगर आप इलाहाबाद यूनिवर्सिटी में डाल रहे हैं, which is again a very very old and a famous university in North India, अगर आप इसमें अप्लाई कर रहे हैं तो आपको जनरल टेस्ट, लैंग्वेज और दो डोमेन लिखने होंगे। ये थोड़ा सा डिफरेंट क्राइटेरिया है। अगेन दिल्ली यूनिवर्सिटी का क्राइटेरिया रिमेन्स सेम, सेक्शन वन आपको देना है, सेक्शन टू आपको Uh, कोई भी दो डोमेन देने हैं out of which you your maths is compulsory. So maths is going to be compulsory and other than maths you can write any two domain subject for B Sc in mathematics. आइए नेक्स्ट बात करते हैं और भी डिफरेंट B Sc प्रोग्राम्स की, देखते हैं और क्या क्या B Sc के प्रोग्राम्स आपके लिए अवेलेबल हैं। B Sc एंड बायोलॉजी मैंने आपको पहले बता दिया, बी एच यू में बहुत अच्छा प्रोग्राम है। अब बात करते हैं B Sc एंड जूलॉजी की। B Sc एंड जूलॉजी की अगर मैं बात करूं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी, इन दोनों यूनिवर्सिटी के ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल रहेंगे। यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली का क्राइटेरिया सेम क्राइटेरिया है जो B Sc ऑफ फिजिक्स और केमिस्ट्री के लिए था। यहाँ पे आपको बस ये है कि फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ बाकी जो थर्ड सब्जेक्ट आप चूज करेंगे उसके लिए तीन ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल हैं। Either you can write maths और you can write biology और you can also give the paper of geography as one of the domain subjects. तो ये तीन ऑप्शंस आपके पास ऑप्शंस बढ़ गए हैं यहाँ पर। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी के लिए आपको लैंग्वेज लिखना कंपलसरी है and domain subject, any three of which biology, physics, chemistry and geography is also enlisted here. Then coming to B.Sc in anthropology, बहुत ही पॉपुलर होता जा रहा है ये प्रोग्राम, धीरे धीरे इसकी पॉपुलैरिटी बढ़ रही है पिछले कुछ सालों में। बहुत सारे स्टूडेंट एंथ्रोपोलॉजी में आना चाहते हैं, they are opting it as a research subject, they are opting it as a as one of the subjects in their UPSC preparation, और they are opting it as a subject for they are also getting placements through this subject and बहुत सारा जॉब डिमांड भी आ रहा है एंथ्रोपोलॉजी के लिए। तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के लिए इस सब्जेक्ट की डिमांड बढ़ी है। University of Delhi is going to give you B.Sc in anthropology. The criteria remains the same, section one and domain and no general test. तो ये मैंने यहाँ पे लिस्ट कर रखा है कि कौन कौन से डोमेन सब्जेक्ट आपके पास अवेलेबल हैं। B.Sc in environmental sciences, again Delhi University एक डिफरेंट आपको स्पेशलाइजेशन देता है B.Sc में एनवायरमेंटल साइंस का। The criteria of both of these papers is same. तो अगर आप ये क्राइटेरिया लेके चलते हैं कि कोई भी तीन डोमेन आप लिख रहे हैं जिसमें से एक मैथ्स है, सेक्शन वन लिख रहे हैं, तो आप ऑलमोस्ट सारे ही B.Sc प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होंगे इन दिल्ली यूनिवर्सिटी, जो कि नंबर वन यूनिवर्सिटी है, जो कि most of the students target करते हैं। तो B.Sc के लिए आप सेक्शन वन लिखिए और तीन डोमेन में से एक अगर आपके पास पीसीएम रहा है क्लास ट्वेल्थ में, तो मेरा सजेशन होगा मैथमेटिक्स जरूर लिखिए। Then coming to this B.Sc in statistics. B.Sc in statistics में सबसे इंटरेस्टिंग बात यह है कि ये वो बच्चे भी ले सकते हैं जिनके पास फिजिक्स केमिस्ट्री क्लास ट्वेल्थ में नहीं थी। अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ में फिजिक्स केमिस्ट्री नहीं थी तो डू नॉट वरी। अगर आपके पास क्लास ट्वेल्थ में मैथ्स एज अ सब्जेक्ट था इवन विद कॉमर्स, तो आप B.Sc इन स्टैटिस्टिक्स का प्रोग्राम डाल सकते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी का, जिसमें आपको सेक्शन वन लिखना है। सेक्शन टू में देखिए मैथ्स, देखिए मैं आपसे बताई थी मैथ्स कंपलसरी है और कोई भी दो डोमेन सब्जेक्ट्स आपको लिखने हैं, यानी क्राइटेरिया नटशेल में सेम ही है, section one maths and any two subjects. इसीलिए मैं बार बार कह रही हूँ कि जिनके पास मैथ्स था क्लास ट्वेल्थ में वो ज़रूर डोमेन में एक मैथ्स का सब्जेक्ट अटेम्प्ट करें, क्योंकि उससे उनके लिए बहुत सारे ऑप्शंस, बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ एंड डीयू के बहुत सारे कोर्सेज का ऑप्शन खुल जाएंगे, अवेलेबल होंगे उनके लिए, and they can choose from that. Then coming to BTech program, BTech program के लिए मैंने ऑलरेडी एक अलग से वीडियो बनाया हुआ है जिसमें वो सारी यूनिवर्सिटीज़ जो बीटेक कराती हैं उनके क्या कट ऑफ्स हैं, क्या क्राइटेरिया है, वो वीडियो अगर आप प्रीवियस देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। सो बीटेक के बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, बहुत सारी central state private universities and बहुत सारे अच्छे प्राइवेट कॉलेजेस भी CUET का बीटेक बीटेक प्रोग्राम दे रहे हैं cuet 2024 के थ्रू। तो उसके लिए एक सेपरेट वीडियो है, आप ज़रूर उसको देखिएगा।
इसके अलावा अगर आपके पास कोई भी डाउट है, कोई भी और जानकारी आप चाहते हैं B.Sc प्रोग्राम से रिलेटेड या फॉर्म से रिलेटेड, तो आप हमारे साथ इस यूट्यूब चैनल पे बने रहिए, क्योंकि हमारे बहुत सारे वीडियोस और भी आएंगे। नीचे दिए गए नंबरों में भी आप हमें रीच आउट कर सकते हैं and we will be happy to help you in knowing and clearing CUET 2024 this year with all the support that you need. Thank you so much.